Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे या पॉजिटिव सोचते होंगे। चाहे आपकी ज़िंदगी में कितनी भी मुश्किलें क्यों ना हो, आपको खुश तो रहना ही होगा। या फिर अभी अगर बुरा वक्त चल रहा है तो आगे अच्छा वक्त होगा, इस चीज़ की उम्मीद आपको होनी चाहिए। यूनिवर्स के ऊपर विश्वास आपका होना चाहिए। आज इस TAROT कार्ड में हम देखने की कोशिश करेंगे कि अगले हफ्ते तक, यानी कि सात दिन की एनर्जी हम यहाँ पर चेकआउट करेंगे आपके पर्सन की कि अगले सात दिन में क्या बदलाव आ सकता है आपके रिश्ते में, आपकी पर्सन की तरफ से क्या एक्शन हो सकता है इस रिश्ते में। चाहे नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन चल रहा है या दोनों सेपरेट हुए हैं, एक दूसरे के साथ आप एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स है या फिर नेगेटिव एनर्जी आपको लगता है, तो जानने की कोशिश करेंगे कि पर्सन की सोच क्या है। जनरल रीडिंग है, जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए। साथ ही साथ टाइमलेस भी है, जब भी देखेंगे इस वीडियो को आपके सिचुएशन के साथ मैच करेगा, रेजोनेट करेगा। सभी राशि वालों के लिए रीडिंग होता है, तो ये मत कहिए कि ये मेरा रीडिंग नहीं है, आपके लिए नहीं है तो छोड़ दीजिए। जो आपको लगता है कि आपका है वही क्लेम कीजिए। आप पर्सनल रीडिंग भी बुक कर सकते हैं, जिसके चार्जेस होते हैं, फ्री नहीं होता है, जिसके लिए आपको मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करना है और आप रीडिंग बुक कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से अपने पार्टनर को याद कीजिए, ऑरेकल डेक से चेकआउट करते हैं, उसके बाद क्लैरिफाई करते हैं कार्ड्स को कि आज आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और आगे आने वाले एक हफ्ते में क्या एक्शन हो सकता है उनकी तरफ से। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन की आज क्या थॉट्स हैं, क्या CURRENT FEELINGS हैं, क्या वो इमेजिन कर रहे हैं, क्या सपने देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, कैसी है उनकी एनर्जी। सबसे पहला कार्ड डी अटैचमेंट, यानी कि पर्सन ऐसा कर, यहाँ पर मुझे ये लगता है कार्ड स्ट्रांगली मुझे ये कहता है कि पर्सन ने खुद जानबूझकर आपसे डिस्टेंस क्रिएट किया है या आपसे दूर रहने की कोशिश की है। अभी क्यों उनको दूर जाना था, तो कुछ चीजें हैं जिसकी क्लैरिटी उनको नहीं मिल रही थी, कुछ चीजों के जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहे थे आपके पार्टनर। हो सकता है कि उनकी हिम्मत नहीं हुई आपको पूछने को डायरेक्टली, तो ये पर्सन कहीं ना कहीं दूर रहने के बाद ये अपने माइंड को थोड़ा सा शांत कर रहे हैं। मतलब जो उलझे हुए सवाल हैं या जो सवालों के जवाब इनको नहीं मिल रहे आपके बारे में, इस रिश्ते के बारे में या फ्यूचर को लेकर, उसको सोचते हुए नजर आते। नेक्स्ट कार्ड डेस्टिनी। अभी तक ये पर्सन आपको डेस्टिन पार्टनर मानते तो है, यानी कि इनको लगता है कि चाहे कुछ भी हो, चाहे वो नहीं मान रहे, आप नहीं मान रहे हो, फैमिली प्रॉब्लम्स हैं या इस रिश्ते का फ्यूचर नहीं है, लेकिन उनको लगता है कि दोनों की मंजिल एक ही है, डेस्टिनी एक ही है, मंजिल कहीं पर भी जाएं आप, या कितना दिन, कितने हफ्ते, कितने महीने, कितने साल एक दूसरे से अलग रहें, लेकिन आपके पार्टनर को ये उम्मीद है कि दोनों की मंजिल एक ही है, तो हम लोग मिलेंगे, ऐसी उनकी आज की सोच है। आने वाले दिनों में कुछ ना कुछ ये बदलाव मुझे लगता है आएगा, क्योंकि ये सोच रहे हैं कि दोनों की मंजिल एक है, तो आपसे इंटरेक्ट करने की कोशिश जरूर करेंगे। नेक्स्ट है mend, I want to fix our connection. अब ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना कि सोच समझ कर इस रिश्ते को फिर से ठीक करना चाहते हैं। इस रिश्ते में वो प्यार या खोया हुआ जो वक्त है दोनों के बीच, उसे ठीक करने की कोशिश जरूर करेंगे पर्सन। और मुझे ये कार्ड ये भी कहता है कि इन्होंने आपका दिल तोड़ा है तो यही है जो दिल जोड़ सकते हैं। मतलब अगर दिल टूटा है आपका तो सिर्फ और सिर्फ इस पर्सन के आपकी तरफ से दूर जाने की वजह से दिल टूटा है। तो अगर ये पर्सन लौट कर आते हैं तो कहीं ना कहीं वो घाव भरने की कोशिश तो वो करेंगे। आपके, आपको जो घाव देकर गए या आपका जी, आपका जो दिल तोड़कर गए, उसका जो, जैसे कहते हैं ना, दवा जो है आपके दिल की दवा इस पर्सन के पास ही है। तो जब तक ये नहीं आते वापस आप खुश नहीं रह सकते। थर्ड पार्टी सिचुएशन यहाँ पर है, तो पर्सन कहना चाहते हैं कि there were other things that got in the way of us bring together. Person कहना चाहते हैं कि हमारे बीच में किसी ने आने की कोशिश की है, हमारा रिश्ता किसी ने तोड़ने की कोशिश की है, हम दोनों को किसी ने अलग करने की कोशिश की है। थर्ड पार्टी शायद आपको पता है या शायद आपको पता नहीं है। अगर आपका soulmate कनेक्शन है तो आपको पता चलेगा कि थर्ड पार्टी है, क्योंकि इनके स्वभाव में बदलाव आएगा, इनकी सोच में बदलाव आएगा। अगर ये पर्सन आपको अवॉइड कर रहे थे तो शक तो आपको जरूर होगा कि ये पर्सन कुछ तो छुपा रहे। तो यहाँ पर डी अटैचमेंट यानी कि आपसे दूर रहने की वजह थर्ड पार्टी हो सकती है। कि इनको कंफ्यूजन था कि थर्ड पार्टी सही है या आपके साथ उनका रिश्ता सही होगा, ये भी कंफ्यूजन हो सकता है। तो थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच होने के चांसेस भी यहाँ पर नजर आते हैं। ईगो का कार्ड आया है, हो सकता है कि आप में थोड़ा ईगो है जिसके वजह से पर्सन को लगा कि फ्यूचर ठीक नहीं होगा। आपको गुस्सा आता है छोटी छोटी बात पर, या आप, आपको आदत हो सकती है शक करने का। तो ये चीजें थोड़ी सी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पर्सन को आपसे दूर कर रही थी, या हो सकता है कि उनमें ईगो एटीट्यूड है जो कि आपको दूर रहने पर मजबूर कर रही थी। आपको नहीं चाहिए ईगो एटीट्यूड वाले इंसान से जिंदगी भर का साथ रहे। कोई नहीं चाहता है कि मेरे पार्टनर ईगो एटीट्यूड में हो, ये तो नहीं चाहेगा। हर कोई चाहेगा कि मेरा पर्सन भले उसके पास कुछ भी ना हो, लेकिन एटलीस्ट प्यार करने वाला, सपोर्ट करने वाला हो। तो अगर आपको ऐसा लगा कि आपके पार्टनर में ईगो बहुत ज्यादा है तो मुझे लगता है कि ये कारण हो सकता है आप में दूरियां होने की। तो कहीं ना कहीं पर्सन बदलेंगे। Disagreements, I wish you understood how I feel. यहाँ पर थोड़ी चीजें ऐसे लगता है कि अगर आपको लगता है कि पर्सन में ईगो एटीट्यूड है तो कहना चाहते हैं कि वो एग्री नहीं कर रहे।
वो नहीं मान रहे कि उनमें ईगो एटीट्यूड है। हो सकता है कि बात करने का तरीका उनका थोड़ा सा कड़क है, थोड़े से खड़ूस है, थोड़े से बातें जब करते हैं तो आपको दिल पर लग जाती है, लेकिन उनका वो कहने का मतलब नहीं होता है। ऐसा नहीं कि आपका दिल तोड़ना चाहते हैं, आपको दुख देना चाहते हैं, आपको मेंटल टेंशन देना चाहते हैं, वो कदापि नहीं है उनका मतलब। लेकिन ऐसा लगता है आपको कि ये पर्सन आपको नहीं समझते, या ये पर्सन कहना चाहते हैं कि आप उनको नहीं समझते, अच्छी तरीके से नहीं समझते। भले आपने बहुत सारा टाइम स्पेंड किया दोनों ने एक साथ, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कमी है एक दूसरे को समझने के लिए। ये कार्ड यहाँ पर लगता है डिसएग्रीमेंट, एक दूसरे की बात को आप नहीं मानते हो या एक दूसरे की बात को आप लोग कहीं ना कहीं नजरअंदाज करते हो। बॉटम ऑफ द डेक है sabotage, I mess up the good things in my life. Person ये भी कहना चाहते हैं कि उन्होंने खुद खराब की है चीजें जो कि अच्छी थी उनकी जिंदगी में, उनका फ्यूचर था लेकिन नहीं समझ सके। आपसे दूर जाने के बाद ये पर्सन को समझ रहा है कि बहुत सारी चीजें बिगड़ गई उनकी वजह से, उनके बर्ताव की वजह से, या वो नहीं समझते थे या वो उनको सुनना ही नहीं था। मेन बात यहाँ पर जो लगती है अगर कार्ड्स देखा जाए तो पर्सन कहीं ना कहीं कनेक्टेड नहीं फील कर रहे थे आपके साथ। ये नया नया रिश्ता हो सकता है, तो कहीं ना कहीं थोड़ी चीजें मुझे लगता है ये पर्सन सुनने के मूड में नहीं थे। आप कुछ कहना चाहते थे इस पर्सन को, कुछ गहरी बातें या ऐसी कुछ बातें आप उनको एक्सप्रेस करना चाहते थे, लेकिन पर्सन हमेशा उसे टालते थे कि अभी नहीं, अभी नहीं, ऐसा उनको डर था कि बात बिगड़ जाएगी। तो कहीं ना कहीं अगर उनकी तरफ से गलतियां हुई हैं तो पर्सन एकांत में बैठकर उसके ऊपर सोच रहे। अगर आप आपसे गलती हुई है, आपको लगता है कि आपकी वजह से ये पर्सन दूर गए हैं, आपकी वजह से आपके पार्टनर का दिल टूटा है और वो दूर गए हैं, तो कहीं ना कहीं आपको भी एफर्ट्स डालने होंगे इस रिश्ते में, क्योंकि हो सकता है कि ताली, जैसे हम कहते हैं ना कि एक हाथ से नहीं बजती है, कहीं ना कहीं आपकी भी थोड़ी गलती हो सकती है, उनकी भी थोड़ी गलती हो सकती है, और रिश्ता दोनों का है, तो दोनों को एक दूसरे को समझना बहुत जरूरी है। जब तक आप नहीं समझते, जब तक आप एफर्ट्स नहीं डालते, तब तक चीजें बिगड़ती जाएंगी, ये मुझे यहाँ पर फील होता है। क्लैरिफाई करेंगे कुछ कार्ड्स लेकर। एंजल्स मुझे बताएं, जो भी व्यूवर्स मेरे इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनकी जिंदगी में आने वाले सात दिन कैसे रहने वाले हैं, उनके रिश्ते में आने वाले सात दिन कैसे रहने वाले हैं। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं क्या एनर्जी आ रही है अगले सात दिन के लिए। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं, एंजल्स मुझे प्लीज बताएं आने वाले सात दिन कैसे रहने वाले हैं। Ten of pentacles, four of cups, ten of wands, two of wands, hermit, Tower, king of swords, bottom of the deck high priestess. आप देख सकते हैं, यानी कि इस रिश्ते में बैलेंस लाना बहुत जरूरी है। ऐसा यूनिवर्स की तरफ से मैसेज है आपको। एक दूसरे को जब तक आप वक्त नहीं देते, एक दूसरे की बात आप नहीं सुनते, एक दूसरे को इज्जत नहीं देते, एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं करते, एक दूसरे की परेशानियों को नहीं समझते, सिर्फ प्यार करना नहीं होता है लेकिन परेशानी में उस पर्सन का साथ देना बहुत जरूरी होता है। अगर आप परेशान हैं तो आपके पार्टनर को आपका साथ देना चाहिए उस वक्त। अगर वो परेशान है तो उनको समझने की कोशिश कीजिए, ये कहने की कोशिश करें। यूनिवर्स की तरफ से स्ट्रांग मैसेज है बॉटम ऑफ द डेक। और यहाँ पर जो कार्ड्स आए हैं ना, यहाँ पर मुझे ये लगता है कि पर्सन के ऊपर बहुत ज्यादा बोझ है। अगर ये दूरी है, ब्रेकअप यहाँ पर मुझे नजर आता है, किसी का डिवोर्स मुझे नजर आता है, यानी कि डिवोर्स तक बात पहुंची है अगर आप शादीशुदा हैं। अगर आप दोनों सिंगल हैं तो ब्रेकअप तो यहाँ पर है, नो कॉन्टैक्ट भी यहाँ पर है और बुरी तरीके से हुआ है, मतलब रिश्ता टूटा ना चाहकर भी, और दोनों रोए हैं इस ब्रेकअप के बाद, ये भी मुझे यहाँ पर फील होता है। दोनों का सपना यही था कि फैमिली बसे, क्योंकि दस नंबर के दो कार्ड्स मुझे ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि फैमिली चाहते हैं या शादी चाहते हैं आप लोग एक साथ रिश्ता मतलब कंटिन्यू करना चाहते हैं, लेकिन पर्सन के ऊपर बोझ बहुत है, पर्सन के ऊपर टेंशन है, डिप्रेशन है, जो कि आपको पता नहीं है, और आप यही सोचते हो कि पर्सन बदल गए, आप यही सोचते हो कि पर्सन पहले जैसे नहीं है, पहले जैसे बात नहीं करते, पहले जैसे वो आ, प्यार से पेश नहीं आते, पहले जैसे वो आपको नहीं समझते। तो ये जो कहीं ना कहीं एक हैप्पी कार्ड है, एक सैड कार्ड है, और दोनों टेन नंबर के कार्ड है। आपको जरूर क्लेम करना चाहिए टेन टेन को, क्योंकि ये कंप्लीशन का है। भले किसी भी मुसीबत में आपके पार्टनर अभी इस वक्त फंसे हैं या उनको किसी ने फंसाया है तो भी, क्योंकि थर्ड पार्टी का कार्ड ऑलरेडी आ चुका था यहाँ पर, तो अगर थर्ड पार्टी जैसे कि फैमिली थर्ड पार्टी अगर है और उनने उन्होंने मना किया है लव मैरिज के लिए, उन्होंने मना किया है आपके रिश्ते के लिए, क्योंकि आप उनसे बड़े हो, आप उन, उन दोनों की कास्ट अलग है या दोनों का स्टेटस मैच नहीं होता है, बराबरी के नहीं है, ये सब अगर चीजें फैमिली को लगती है, उनको नहीं, उनके फैमिली को अगर लगती है, तो उसमें से रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं पर्सन, उसमें से कोई हल निकलने की निकालने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे डी अटैचमेंट का कार्ड और फोर ऑफ कप्स, तो दोनों कार्ड्स में कंफ्यूजन है। एक में इंसान इतना कंफ्यूज है कि देख ही नहीं सकता कि आगे वक्त अच्छा रहेगा।
अगर मैं डिसीजन लूं, अगर आपके पार्टनर डिसीजन लेंगे, अगर पार्टनर सोचेंगे, पार्टनर मन से चाहेंगे कि आपके पास आए तो वो कर सकते हैं। लेकिन अगर पार्टनर शांत अकेले बैठेंगे तो आपका टेंशन भी बढ़ेगा, उनका भी टेंशन बढ़ेगा। तो मुझे ये लगता है कि अगर वो डी अटैचमेंट है और कुछ क्लियर करना चाहते हैं, कुछ चीजों के ऊपर सोच विचार कर रहे हैं, हो सकता है कि आ, कुछ हफ्ते पहले, कुछ महीने पहले ऐसी कुछ बात हुई आप दोनों के बीच जहां पर पर्सन थोड़े से कंफ्यूज्ड हुए इस रिश्ते को लेकर। ब्रेकअप तो हुआ, हो सकता है कि आपने बोला कि ये रिश्ता आगे नहीं जाएगा, मुझे नहीं चाहिए, या उन्होंने बोला है कि इस रिश्ते में कोई फ्यूचर नहीं है, हम यहाँ पर ही खत्म कर देते हैं, तो ब्रेकअप तो हुआ है। लेकिन ब्रेकअप के बाद क्या आप खुश हैं, आपके पार्टनर खुश हैं, तो उसका आंसर है नो। दोनों भी खुश नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पर्सन बैठे इस तरीके से है और अगर वो दूर गए हैं तो भी वो सोच रहे हैं कि इस रिश्ते को कैसे फिर से ठीक किया जाए, reunion के बारे में सोचते हुए नजर आते। जो भी परेशानियां हैं पर्सन आपको नहीं बताना चाहते, इसलिए नहीं बताना चाहते क्योंकि और आप परेशान हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं वो ये जो पर्सन है, आपके पार्टनर है, आपकी खुशी को लेकर भी तो सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो सेल्फिश है, अपने बारे में सोच रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। वो आपके बारे में भी सोच रहे हैं, आपको परेशानी में नहीं देख सकते, आपको टेंशन में नहीं देख सकते। ये बात यहाँ पर क्लियर हो रही है। नेक्स्ट जो बात मुझे यहाँ पर लग रही है कि पर्सन वापस जरूर आएंगे, लेकिन इनको कोई रोकने की कोशिश भी कर रहा है। पर्सन आना चाहते हैं, पर्सन अकेले पड़ गए हैं, इनकी जिंदगी में और कोई है ही नहीं। भले इनके लिए फैमिली ने रिश्ते लेकर आए हैं, ऐसा नहीं है कि आपके लिए रिश्ते नहीं आए हैं, उनके लिए रिश्ते नहीं आए आए हैं, लेकिन क्या है ना, आपके भाग्य में, आपके डेस्टिनी में लव मैरिज लिखी है, तो चाहकर भी अरेंज मैरिज नहीं होगी, क्योंकि आपकी लव मैरिज लव मैरिज होने वाली ही है, वो लिखा हुआ है आपके तकदीर में, आपके पार्टनर में, तो लव मैरिज ही होगी। उसे चेंज करके अरेंज मैरिज अगर हो जाती है, किसी भी हाल में अरेंज मैरिज करती है तो टूट जाएगी या फिर डिवोर्स हो जाएगा, क्योंकि इंसान आपके पार्टनर वहां पर खुश नहीं रहेंगे, ना आप किसी और के साथ खुश रह सकेंगे। ये यहाँ पर स्ट्रांगली मुझे एनर्जी महसूस हो रही है कि पर्सन कहीं ना कहीं आपको खुश देखना चाहते हैं, आपकी खुशी के लिए ये पर्सन दूर गए हैं और दूर जाने के बाद ये पर्सन चीजें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। इनकी सोच ऐसी है कि मुझे यहाँ पर ये लगता है जैसे कि हम रीडिंग करने कर रहे हैं आने वाले सात दिन की, तो आने वाले सात दिन में पर्सन की तरफ से कॉल मैसेजेस आ सकते हैं। पर्सन आपको बता सकते हैं कि इनके सामने क्या सच्चाई आई है। हो सकता है कि थर्ड पार्टी की सच्चाई इनके सामने आई है, या आप शादीशुदा हो, आपने छुपाया है तो वो सच्चाई उनके सामने आई है, या अगर वो शादीशुदा है, आपसे छुपाए तो आपके सामने वो बात आई है। यहाँ पर मुझे लगता है एक दूसरे को किसी न किसी चीज को लेकर डाउट्स है, जो कि क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, तभी रिश्ता आगे अच्छा हो सकता है। डाउटफुल सिचुएशन में ना आप किसी से प्यार कर सकते हैं और ना कोई खुश रह सकता है। तो अगर डाउट है, शक है, शक सबसे बड़ी बीमारी कहते हैं ना लव लाइफ में, सबसे बड़ी बीमारी शक है। तो अगर आपको शक है तो ज़रूर आपको उसी वक्त पूछना चाहिए, उसी वक्त क्लियर करना चाहिए। अपने मन में ऐसी बातें मत रखिएगा जो जिससे आपको तकलीफ होगी। तो मुझे ये लगता है आगे फ्यूचर की एनर्जी सात दिन के अंदर कि पर्सन डिसीजन लेने वाले हैं कुछ ना कुछ इस रिश्ते के बारे में कि वो आगे बढ़ना चाहते हैं या इस रिश्ते को तोड़ना चाहते हैं, और रास्ता ढूंढते हुए भी नजर आते हैं। भले इनको कोई रोकने की कोशिश कर रहा है या फिर इनका फैसला हो चुका है तो अपने दिल की बात सुनेंगे। अगर कोई रोकने की कोशिश कर रहा है तो भी ये पर्सन नहीं रुकेंगे, ये मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली फील होता है। और कुछ कार्ड्स लेंगे दूसरे डेक से और चेकआउट करेंगे। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ बताएं यहाँ पर फोर ऑफ कप्स की एनर्जी क्या कहना चाहती है। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं फोर ऑफ कप्स की एनर्जी क्या कहना चाहती है। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ बताएं फोर ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है। फोर ऑफ कप्स क्या कहना चाहते हैं मेरे व्यूवर्स के लिए, फोर ऑफ कप्स की एनर्जी क्या कहना चाहती है। फोर ऑफ कप्स यानी डेथ। यहाँ पर मुझे ये लगता है कि पर्सन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस सिचुएशन, बहुत ज़्यादा जैसे कि टेंशन में है, कुछ समझ में नहीं आता इस पर्सन के। ये पर्सन ने रिश्ता तोड़ा है तो बहुत ज़्यादा दुखी है, सैड है और इनको लगता है कि मैंने ऐसे क्यों किया, क्योंकि उन्होंने गलत किया ना, तो गलती का एहसास इस पर्सन को हो रहा है। और उसे क्लैरिफाई किया डेथ कार्ड ने, जो ये कहता है कि अभी भी उम्मीद है इस रिश्ते में फिर से रिश्ता जुड़ेगा, सब चीजें वर्कआउट होंगी आपके फेवर में, सब चीजें ठीक होंगी और पर्सन खुद इसमें प्रयास करेंगे, खुद इसमें एफर्ट्स डालेंगे। डेथ का कार्ड ये कहता है कि अगर आपको लगता है कि सब कुछ एंड हो गया, खत्म हो गया, पर्सन वापस नहीं आएंगे, ये रिश्ता कभी जुड़ेगा नहीं, तो अभी भी उम्मीद यहाँ पर नजर आती है कि पर्सन ऐसा कुछ डिसीजन लेने वाले हैं जो कि दोनों की फेवर में होगा, दोनों उसमें खुश रहेंगे या दोनों की खुशी के बारे में सोचकर वो डिसीजन लेंगे। ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो अभी थोड़ा सा वक्त उनको देना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब इंसान टेंशन में होता है ना तो आप उसके ऊपर और टेंशन नहीं डाल सकते कि मुझे बताओ, मुझे बताओ क्या हुआ है, या फिर मेरे मेरे से बात करो, मुझे फोन करो, मैसेज करो। नहीं, उनको अपने हाल पर छोड़ दो। हो सकता है कि आगे जो वक्त आएगा बहुत ही अच्छा होगा। अभी आप उनको स्पेस देंगे, अभी आप उनको अपना टाइम देंगे कि चलो ले लो तुम्हारा टाइम, एक हफ्ता ले लो और बताओ मुझे क्या है, तो ये हो सकता है। दूसरा कार्ड हम क्लैरिफाई करेंगे वो है टेन ऑफ वॉन्ड्स। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्या कहना चाहती है। टेन ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर क्यों आया है?
टेन ऑफ वॉन्ड्स यानी डेविल, थर्ड पार्टी जरूर है यहाँ पर। डेविल का कार्ड थर्ड पार्टी को बताता है, यानी कि टेन ऑफ वॉन्ड्स जो है ना, थर्ड पार्टी की वजह से पर्सन परेशान है, पर्सन डिसीजन नहीं ले पा रहे, पर्सन को तकलीफ हो रही, आपके पार्टनर फंसे हुए हैं ऐसे रिश्ते में या ऐसे कनेक्शन में या ऐसे पास्ट में जहां पर वो चाहकर भी उनसे छुटकारा नहीं आ, पा सकते। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि हो सकता है कि किसी के साथ इनका रिश्ता था, उन्होंने तोड़ा और आपके साथ जोड़ा, लेकिन कहीं ना कहीं पास्ट अभी वापस उनकी जिंदगी में आकर उनको आपसे छीनने की कोशिश कर रहे हैं। तो थर्ड पार्टी सिचुएशन स्ट्रांगली यहाँ पर है। कोई यहाँ पर ब्लैक मैजिक करते हुए मुझे फील होता है, क्योंकि डेविल कार्ड गलत काम करने वाला इंसान यहाँ पर मुझे कोई दिखाई देता है, या दोनों के बीच ऐसा इंसान है नेगेटिव जो नहीं चाहता कि ये रिश्ता आगे बढ़े, दोनों की जिंदगी सफल हो, दोनों की जिंदगी में खुशियां हो। ऐसा कोई इंसान, जेलस इंसान मुझे दिखाई देता है जो कि आपका और आपके पार्टनर का रिश्ता तोड़ने की कोशिश कर रहा है। तो ये डेविल कार्ड नेगेटिव है, बहुत ज्यादा नेगेटिव है, और पर्सन मुझे लगता है कि स्मोकिंग कर रहे हैं, ड्रिंकिंग कर रहे हैं, कुछ गलत आदतों में पड़े हैं, कुछ नशा कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि वो कुछ कर नहीं सकते या उनको जबरदस्ती किसी ने आपसे अलग करने की कोशिश की है और वो टेंशन से मुक्ति पाने के लिए ये पर्सन कुछ ना कुछ एडिक्शन जरूर करते हैं। स्मोकिंग, ड्रिंकिंग ज्यादा करके हो सकता है कि पर्सन यहाँ पर कर रहे हैं, अपने आप को तकलीफ देते हुए नजर आते हैं। तो डेविल, जब तक डेविल और डेथ अगर देखा जाए तो यहाँ पर मुझे ये लगता है कि अगर ब्लैक मैजिक किया था पर्सन के ऊपर तो वो खत्म होगा। अगर इनके ऊपर और कोई नेगेटिव एनर्जी थी तो वो खत्म होकर नई शुरुआत तो है, क्योंकि इसके पहले डेथ कार्ड ये कहता है कि नई शुरुआत है। तो भले ही इसमें थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो पर्सन खुद उनको छोड़ेंगे या थर्ड पार्टी को पता यही लगेगा कि इनको रोककर कुछ फायदा नहीं है क्योंकि इनसे मुझे प्यार तो नहीं मिलेगा, तो थर्ड पार्टी खुद उनको आजाद कर सकती है। ये भी मुझे यहाँ पर लगता है। टावर को हम देखेंगे कि टावर क्या कहना चाहता है। ऐसे तो टावर ब्रेकअप का है, डिवोर्स का है कार्ड, या सडनली कुछ होने वाला है, अचानक चीजें कुछ होने वाली है, क्या होंगी वो क्लैरिफाई करेंगे। टावर क्लैरिफाई कीजिए एंजल्स, मुझे बताएं टावर का, द टावर का कार्ड यहाँ पर क्यों आया है, क्या कहना चाहता है टावर का कार्ड, एंजल्स मुझे प्लीज बताएं। टावर का कार्ड एस ऑफ पेंटिकल्स है, यानी कि टावर में यानी कि ब्रेकअप तो होगा या थर्ड पार्टी को जैसे कि निकाल देंगे अपनी जिंदगी से आपके पार्टनर, या थर्ड पार्टी से मुक्ति मिलेगी आपके पार्टनर को। थर्ड पार्टी ने जो जकड़ कर रखा है या कोई पास्ट है आपके पार्टनर की जिंदगी में, कोई पास्ट है जो आपको पता नहीं है, कि वो शादीशुदा है या उनका डिवोर्स होने वाला है या उनकी कोई गर्लफ्रेंड थी, उनकी कोई, उनका कोई बॉयफ्रेंड था जो कि टॉक्सिक था और वो छोड़कर आपके साथ उनको खुशी मिले तो आपके साथ रिश्ते में आए, तो वो रिश्ता खत्म करना चाहते हैं और न्यू बिगिनिंग चाहते हैं। एस ऑफ पेंटिकल्स यही कहता है कि न्यू बिगिनिंग होगी। टावर यानी कि अचानक वो रिश्ता तोड़कर पर्सन आपके पास वापस आ सकते हैं। आपको पता था कि ये किसी और रिश्ते में है, लेकिन कहीं ना कहीं आप अटैच्ड हो गए, कहीं ना कहीं इस पर्सन से आपको पॉजिटिव फील हो रहा था, आपको सेफ फील हो रहा था, आपको कंफर्टेबल फील हो रहा था, तो आपने रिश्ता जोड़ा। अभी पर्सन दूर गए तो आपको तकलीफ हो रही है, आपको परेशानी हो रही है सोचकर कि ये पर्सन सच में आपको धोखा दे रहे हैं या वापस आना चाहते हैं। तो उसका आंसर यस है कि वो वापस आना चाहते हैं। जो भी उनकी जिंदगी में है, बुरा है, उसे खत्म कर कर ये पर्सन मुझे लगता है आपकी तरफ आने की कोशिश करते हुए। यहाँ पर हर्मिट कार्ड को भी क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं हर्मिट का कार्ड यहाँ पर क्यों आया है। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज बताएं हर्मिट का कार्ड क्या कहना चाहता है, प्लीज बताएं एंजल्स। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज बताएं हर्मिट का कार्ड क्यों आया है। हर्मिट का कार्ड एट ऑफ पेंटिकल्स यानी कि पर्सन फंसे हुए हैं, बुरी तरीके से अटके हुए हैं और रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। इनके ऊपर जिम्मेदारियां हो सकती हैं। हो सकता है कि अपने आप को ये पर्सन स्टेबल बनाना भी चाहते हैं, अपने करियर के ऊपर फोकस्ड है, मेहनत कर रहे हैं। और ऐसा भी लगता है ये कार्ड ये भी कहता है कि इनके ऊपर बहुत ज्यादा टेंशन है। अगर ब्रेकअप किया है आपसे तो ये खुश नहीं है, टेंशन है और अपना गम भुलाने के लिए काम में बिजी रहने की कोशिश कर रहे हैं ताकि काम करते करते वो आपको भूल जाएंगे या आपकी याद नहीं आएंगे। ये कार्ड मुझे कहता है। नाइन ऑफ, जैसे कि यहाँ पर हर्मिट का कार्ड ये कर, ये मुझे कहने की कोशिश कर रहा है। इसका अर्थ ये होता है कि पर्सन रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं या फिर आ, क्या सही क्या गलत चुनने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पर ये भी लगता है कि पर्सन मुझे लगता है कि आपके साथ reunion करने के चांसेस मुझे ज्यादा लगते हैं, क्योंकि एट ऑफ पेंटिकल्स यानी कि मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट्स डाल रहे हैं, मेहनत इनकी मुझे नजर आती है और मेहनत हमेशा रंग लाती है। आप चुप रहेंगे या चुपचाप बैठेंगे, एक्शन नहीं लेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है। आपको जो चाहिए ना उसे आपको हासिल करना है और ये पर्सन वही कर रहे हैं कि उनको आपका साथ चाहिए और वो हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि कोई इनके घर आपको लेकर तो नहीं जाएगा। इनको एफर्ट्स डालने होंगे, इनको कुछ ना कुछ प्रयास करना होगा कि वो कैसे आपसे मिले, कैसे आपके साथ रिश्ते में आए या कैसे जो कमिटमेंट आपको दिया है उसे पूरा करे। ये इनके हाथ में है। तो कहीं ना कहीं वो पर्सन मुझे लगता है कि एफर्ट्स डाल रहे। आगे देखेंगे आपके लिए नेक्स्ट सेवन डेज के लिए गाइडेंस क्या है।
एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए नेक्स्ट सेवन डेज के लिए क्या गाइडेंस है, क्या आ रहा है उनकी जिंदगी में, क्या आ रहा है उनके रिश्ते में। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं नेक्स्ट सेवन डेज के लिए क्या गाइडेंस है। टेम्परेंस, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स और किंग ऑफ पेंटिकल्स। क्या बात है। यहाँ पर ऐसा है ना, टेम्परेंस का कार्ड ये कहता है कि दो हफ्ते के अंदर बहुत अच्छा वक्त है, यानी कि सात से चौदह दिन के अंदर बहुत अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आएगा, क्योंकि पर्सन खुद कोशिश करेंगे आपसे बात करने के लिए। अगर ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक करने की सिचुएशन है। यहाँ पर अगर कोई रोक रहा था उनको, कोई डोमिनेटिंग था उनकी जिंदगी में, तो उसमें से वो छुटकारा पाना चाहते हैं, अपनी दिल की करना चाहते हैं जो उनको लगता है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किंग ऑफ पेंटिकल्स, उनके पास खुशियां, इनकी, इनको लगता है ना कि मेरी खुशियां मेरे हाथ में है, तो मुझे उसे नहीं खोना है, या कहीं ना कहीं उनको लगता है कि आपको नहीं खोना है, आपके साथ वापस आना है। चौदह नंबर के दो कार्ड्स मुझे लगता है स्ट्रांगली, एक तो बर्थडे हो सकती है चौदह नंबर किसी की, या दो हफ्ते की एनर्जी है यहाँ पर कि कहीं ना कहीं मुझे, या चौदह घंटे में भी हो सकता है कि कॉल मैसेजेस आपको आ सकते हैं, क्योंकि दो नंबर, दो बार चौदह नंबर की एनर्जी आई है। यहाँ पर भी एक चौदह नंबर का कार्ड आया हुआ है जो यही कहता है कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पॉजिटिव वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है। अगले जो सात दिन है उसमें पर्सन कहीं ना कहीं कॉल मैसेजेस से शुरुआत कर सकते हैं, फिर से आपके साथ कांटेक्ट में आ सकते हैं और धीरे धीरे ये मुझे लगता है आपसे मिलने के लिए आएंगे। अगर नेगेटिव एनर्जी थी, कोई नेगेटिव पर्सन था आपकी जिंदगी में, आपके पार्टनर की जिंदगी में, थर्ड पर्सन कोई था, तो वो हट जाएगा। उसे छोड़कर पर्सन आपकी तरफ आने की कोशिश करेंगे, आपके साथ रिश्ता ठीक करने की कोशिश करेंगे। आपको क्लेम करना है फोर्टीन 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 को जरूर क्लेम कीजिएगा। राशि की बात करते हैं यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि, एरिस, लियो, साजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि। उसके बाद है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि, यानी कि सभी बारह राशियां यहाँ पर आई हुई हैं। नेक्स्ट जो लकी नंबर है वो दो नंबर आपके लिए लकी है, एक नंबर आपके लिए लकी है और दस नंबर आपके लिए बहुत ज्यादा लकी है। आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels and thank you universe.